तो कॉमेडियन से राजनेता बने भगवन्त वान 48 साल के उम्र में दूसरी शादी करने जा रहे हैं उनकी दुलहन कौन है? किसने चुनी? और क्यों? उनकी पहली पक्ति से उनका तलाक हुआ आज पंजाब ही नहीं बलकी पूरे देश में हर को ये जानना चाहता है तो चलिए पंजाब की सियम की उथल पुथल वाली जिन्दी का नया अध्याय क्या है? अब वो भी चान लीजे पहले इन से मिलिए ये हैं डॉक्टर गुल्प्रीप कौर जिसके साथ भगवन्त मान की दूसरी शादी होने जा रही है कहा जा रहा है कि मान की मा और बहन में ही उनके लिए लड़की चुनी है भगवन्त मान अर्टालिस साल की हैं वे दूसरी शादी करने जा रही हैं भगवन्त मान का अपनी पहली पत्नी इंदर पीत कौर से तलाक हो चुका है उनके दो बच्चे हैं जो भगवन मान की पहली पत्नी के साथ अमारिका में रहते हैं बताया जा रहा है कि चंडीगर में भगवन मान की शादी कायजन होगा इसमें अर्विंज के जिवाल के साथ साथ बहुत खास लोग ही शामिर होंगे वैसे तो 2014 के लोगसभा चुनाव में भगवन मान की पत्नी इंदरप्रीत कॉर्स ने भी उनके साथ चुनाव प्रचार किया था तब उस वक्त कॉमेडियन से राहुरता बने भगवन मान 2014 में पहली बार संगूर से सांसत बने थे तब उनकी पत्नी इंदरजीत कॉर्भी उनके प्रचार में रज़र आई थी हलाकि इसके बाद दोनों का 2015 में तलाख हो गया था भगवन मान ने 2019 में भी संगूर से चुनाव दी था लेकिन 2022 में वे आपके ओर से पंजाब में स्रीयम उम्मीदवार बने उनकी नेतित में पार्टी को प्रचंद बहमत मिला वो सीयम बने वैसे तो भगवन मान ने कहा था कि वे राज़नीती की बजों से परिवार को समय नहीं दे पा रही है इसलिए उनकी पत्नी ने उनसे दूरी बना ली इतना ही नहीं तलाग के बाद उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट भी लिखा था इसमें उन्होंने कहा था कि उन्होंने पंजाब को अपने परिवार के उपर चिना राज़नीती के रिव उपत्नी से अलक हो रही है यानि सीयन साहाब नई जिन्दीगी के शिर्वात करने जा रही है उमीद है कि उनके जिन्दीगी की ये नई पारी नई खुश्या लेकर आएगी